कौरोना की गंभीर इस्थिती को देखते हुए भारत सरकार ने लॉगडाउन लगा लिया है लेकिन जिस तरीके से भारत सरकार ने लॉगडाउन लगा दिया वहीं विबक्स पार्टिया भी ये पूछ रही है कि आपने किन से पूछ कर ये लॉगडाउन लगाया क्या हमें बता कर ये लगाना नहीं चाहिए था क्योंकि जिस तरीके से गरीब मजदूर और जो डेली रोजगार करके अपने पेट का पालन करते हैं वैसे मजदूरों को लिए इस कोरोना के सफर में ललाई लड़ते हुए उनको बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है इसी समस्याओं को लेकर अवश्यदून अवश्यजी जो कि AIM के शुपरिमों हैं और उन्होंने पियम मोदी पर निशाना साथते हुए उन्होंने कुछ जानकारी भी बताई है कि पियम मोदी जी आप ऐसा ऐसा करें ताकि गरीबों के पेट जो है वो खाली ना रहा सके और भी पियम मोदी पर क्या-क्या आरूप लगाया और उनको लेकर क्या-का कहा आए देखते हैं वीडियो से कि गरीबों की इस तकलीफ को जो लॉकडाउन की वज़े से हो रही है लॉकडाउन बगएर किसी से मशवरा की वजीर आज़ान कर दिये ना कोई टाइम दिये एलान कर दिये कोई कुछ नहीं कर सकते और इस लॉकडाउन की अनप्लैन लॉकडाउन की वज़े से आज भारत क कि हर बड़े बड़े शहरों में मैं हिदराबाद की मिसाल दे सकता हूँ तैलंगाना की मिसाल दे सकता हूँ जो हमारे भाई उत्तरपरदेश, बंगाल, बिहार के खास तोरजे सीमानचन से आए हैं, जहरकंड से आए हैं, कोई पुरसान यहाल नी होंगा, ये तो हमारे चीफ में केसियार ने कहा कि कोई भुका नहीं सोएगा, किसी चीफ फिनिस्टर ने इस तरह का बहन दे दिया, और यहां की तैलंगाना की हुकूमत ने, उन माइगरंट लेबररस के लिए, उनके लिए राशन का इंतजाम किया, उनको पांच सो रुपे देने का इंतजाम किया, आ पांच सानी है, क्या कि यह वजीर आजम आपने ठीक है, आपने पीडियस को जारी किया, 77 मिलियन टन फूट कर्परिशम इंडिया में हमारा गोदाम भरे में छोड़िये न उसको परदान मंतरी जी, किस दिन के लिए फूट कर्परिशम इंडिया में इतना सामान रखा गया है आजी के दिन तो ना अजरामी का कुराप आएगा और बर जाएगा एक सबसीडी के पैसे के लिए अकाउंटिंग के लिए छोड़ियो उसको फूट कार्पिन इंडिया से पूरे भारत के स्टेट्स को दीजी आप जो जो एफसी आई में पूरे स्टेट्स को दीजिए उन को दीजिए जो लंगर लगा दे जो खाना पका कर गरीबों के किलाएंगे 77,000,000,000,000 फूट कार्पिन इंडिया वरा किस दिन के लिए क्या करेंगे हम अमेरिका को तो आप दवाएं दे सकते हैं कि भारत के लोगों को फूट कार्पिन इंडिया से बदार मंतरे आप नहीं 77,000,000,000,000 रखावा है FCI में अब ये खुड़ा पाएगा और बढ़ेगा है इंशाल्ला इसी आजी ऐसे दिनों के लिए तो हमने किया था मैं लॉगडाउन अगर आपको बढ़ाना है वजिरिया आज़म ये आपका फैसला है मगर लॉगडाउन अगर आप बढ़ाएंगे तो लॉगडाउन उसी वक्त कामियाब होगा जब एक एक गरीब के अकाउंट में आप कम से कम 5,000,000 रुपे डालेंगे डालिए 5,000,000 रुपे अगर बजट को खतम करने खतम करके निया बजट कीजिए अगर नोटों को छपाना है तो छापिये नोटों को चीफ फिनिस्टर चंदर शेकराओं ने सही का ये वक्त जान बचाने का है गरीब या तो गरीब कह रहा है कि हम कोविट से नहीं मरें तो भूख से मर जाएंगे कहा जाएगा गरीब बताईए आप मैं वजीरियाजम से अपील कर रहा हूँ डिमांड कर रहा हूँ कि आप लॉक्डाउन अगर बाना चाह रहे है तो स्टेट्स को हमारे तेलंगाना में 85 लाग वाइट रेशन का डोल्डर से मैं मिसाल दे रहा हूँ आप दीजिए सेंटर से तेलंगाना सरकार को कि एक एक वाइट रेशन कार्ट होल्डर के अकाउंट में 5000 रुपे डाले जाएंगे लाग डाउन आप बढ़ाई है लाग डाउन काई में उस वक्त होगा कब तक हम वरीबों को रोक पाएंगे उनको खाने की जरुवत है यखिनन तेलंगाना में यहां की सरकार आउट अफ देवे जाकर दो महीने का राशन भी दे रही है अब 1500 रुपे अन खरीब अकाउंट में भी जमाए किये जाएंगे